महिस्ता मुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स और उनका एकनिजी अस्पताल में इलाज भी चल रहा है इस हादसे से छात्रों की सुरक्षा पर भी सवाल खड़ा हो गया है इस मामले को लेकर लोनी कंद थाने में मामला भी दर्ज कराया गया है और अभिभावकों ने भी बच्चों की सुरक्षा को लेकर चिंता जाहिर की ह बताया जा रहा है कि बस चलाने वाले ड्राइवर का नियंत्रण खो गया और उसके बाद ये भयानक हादसा हुआ पेड से टकराने की वज़े से बस में जो छात्र थे कई छात्र इसमें घायल हो गये हैं और पुलिस अब इस पूरे हादसे की जाच परताल कर रही है झाल झाल झाल